Hey everyone, welcome to lecture 11 of the React tutorial. तो पिछले वीडियो में हमने mapping के बारे में पढ़ लिया था। इस वीडियो में हम मैप के अलावा कुछ और फंक्शंस जैसे filter, reduce, find, find index, इन सब के बारे में पढ़ेंगे। तो उसको यूज़ करने से पहले हमें उसके कॉन्सेप्ट को समझना होगा। तो मैं अभी इंडेक्स डॉट जे एस में हूँ, तो मैं जो भी यहाँ पर है मैं सब कुछ इसको कमेंट आउट कर देता हूँ अभी के लिए, ताकि हम इसमें अपने कॉन्सेप्ट को समझ लें। मैं एक एरे बनाता हूँ लेट नंबर्स नाम का, और इसमें मैं कुछ वैल्यू दे देता हूँ। मान लो टू दे दिया, fifty six, twelve, thirty four, seventy eight, मैंने ये नंबर यहाँ पर दे, दे दिया। ओके, मैं कुछ और भी दे देता हूँ, छोटे छोटे नंबर थ्री फाइव। ओके, अग, तो अगर हम इसको, तो अगर, अगर हमें क्या करना होता, अगर इस नंबर को हमें डबल डबल करके हमें प्रिंट करना हो तो मैप से हम कैसे करेंगे, उससे पहले हम देख लेते हैं मैप होता क्या है। तो मैप का मैं यहाँ डेफिनेशन लिख देता हूँ आपके रेफरेंस के लिए, जो मैप एक्चुअली कहता है क्या, मैप क्या, मैप करता क्या है, it's create a new array, it creates a new array by doing something with each item in an array. मतलब जो ये एरे है तो इसके हर एक आइटम से जो जो हम चीज़ें करवाते हैं, मान लो इसका हमें हर एक आइटम का हमें डबल कराना है तो इसका डबल करके ये एक और एरे में स्टोर कर देता है। जैसे कि मैं लिख, मैं ये करके नहीं, सॉरी कह के नहीं करके बताता हूँ, मैं एक मान लो फंक्शन बना लेता हूँ लेट डबल नाम का। इसमें मैं कोई मान लो एक्स नाम का मैंने वो दे दिया, ये, ये मैटर नहीं करता कुछ भी दूँ मैं, वन सेकेंड। तो मान लो मैं यहाँ पर लिखता हूँ एक्स और x into x into two, मैंने लिख दिया। फिर मैं यहाँ पर इसको कंसोल कर देता हूँ, console dot log double, double function को मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ, सेव करता हूँ और रन करता हूँ इधर से। अच्छा, हमने मैप को डिफाइन ही नहीं किया, एक सेकंड, सबसे पहले मैप को डिफाइन करते हैं। तो हम क्या करेंगे, इस नंबर्स नंबर डॉट मैप इसके अंदर हम इस फंक्शन को पास कर देंगे। फंक्शन को पास कर दिया हमने, तो इसके अंदर जो भी वैल्यू आएगी उसको हम एक वेरिएबल में स्टोर कर लेते हैं। मान लो मैं लेट आंसर नाम का एक वेरिएबल में इसको स्टोर कर लेता हूँ ताकि हम, हम इसको कंसोल लॉग कर सकें। तो अब मैं करता हूँ कंसोल डॉट लॉग और आंसर को हम लॉग करते हैं।
वन सेकेंड, क्या दिक्कत आ रही, एक बार फिर से रन करके देखते हैं। हाँ, कोई दिक्कत नहीं थी। देखिए तो इसके डबल करके इसने प्रिंट कर दिया, फो, इसका फोर कर दिया, इसका डबल कर दिया, इसका डबल कर दिया, तो इसको एक न्यू एरे में बना दिया, क्रिएट अ न्यू एरे, एक न्यू एरे बना दिया जिसके अंदर सबका डबल है, मतलब ये एग्जिस्ट कर रहा है अभी भी। अगर इसको हम कंसोल डॉट लॉग करें तो नंबर्स आएगा, इसको हम रिप्लेस नहीं किए हैं, एक नया ही एरे बना दिए हैं। तो सिमिलरली यही सेम चीज़ होता था कहाँ पे, फॉर ईच लूप में। अगर आपने JavaScript में फॉर ईच पढ़ा हो तो मैं आपको दिखा देता हूँ फॉर ईच कैसे काम करता है। मान लो मैं फॉर ईच नंबर्स, सिमिलरली इसी तरह काम करता है, नंबर्स डॉट फॉर ईच, और इस सेम हम एक फंक्शन पास करते हैं। तो इस डबल को मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और यहाँ पर पेस्ट कर देता हूँ। ओके, इसको भी मैं एक वेरिएबल में स्टोर करता हूँ, let answer is equal to, फिर सिमिलरली इसको मैं कॉपी यहाँ से, इसको सिमिलरली यहाँ पर मैं पेस्ट करता हूँ, रन करता हूँ, वन सेकेंड क्लियर करके फिर करता हूँ। ओके, तो हम फॉर ईच में क्या करते हैं, हम फॉर ईच में एक सबसे पहले जैसे मैप जो होता है, मैप अपने आप एक एरे बना लेता है, लेकिन फॉर ईच में हमें एरे को डिफाइन करना पड़ता है। तो मैं एक न्यू नंबर नाम का एक एरे बनाता हूँ जिसको मैं एम्प्टी रखता हूँ अभी के लिए, ताकि क्योंकि इसी के अंदर हम सब कुछ भरेंगे। तो मैं क्या करता हूँ, हम इसमें पुश करते हैं न्यू, इसमें हम उस इस एरे में हम एलिमेंट अप, अपना हम डालते हैं। तो क्या लिखूँगा, न्यू नंबर डॉट पुश। अब इसको मैं यहाँ से कंट्रोल एक्स, यहाँ पे कंट्रोल we कर दिया, ठीक है। तो, तो अब उस एरे को हम यहाँ पर पास करते हैं न्यू नंबर को। अब इसको हम प्रिंट कराते हैं क्योंकि ये सारे वैल्यू आके इसमें स्टोर हो गई। तो इसको हम, हम रन कराते हैं, देखिए सेम वैल्यू आ गई, सेम चीज़ आ रही है। तो हम फॉर ईच में एक चीज़ और कर सकते थे कि क्या कर, करते हैं, हम इस फंक्शन को अलग से डिफाइन करने की जगह हम इसके अंदर ही पास करते हैं। कैसे होता है, इसको मैं, इसको मैं जैसे यहाँ पर एक्स एक एरो फंक्शन लगाता हूँ। ओके, अब क्या करते हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर ये सेम चीज़ यहाँ पर मैं पेस्ट कर देता हूँ, control C control V. Okay, अब इसको मैं कर देता हूँ कमेंट आउट इन दो कोड को। अब मैं इसको जब रन करता हूँ, देखिए सेम चीज़ आया। तो क्या ये जो चीज़ हमने इस फंक्शन के अंदर इस फंक्शन को पास कर दिया, यह मैप के साथ भी कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। उसके लिए हम ये फॉर ईच लूप को हटा देते हैं और इसको हम दोबारा उजागर करते हैं। तो क्या करता हूँ मैं, अब इसको यहाँ डबल हटाता हूँ, इसको इस तरह खोल लेता हूँ ताकि आसानी हो। तो मैं क्या करता हूँ, एक्स एरो फंक्शन, फिर एक्स into two, sorry two करता हूँ और इसको मैं कमेंट आउट कर देता हूँ। अब कंसोल लॉग कर ही रहा है, सेव करता हूँ, रन करता हूँ, देखिए सेम काम कर रहा है ये। तो ये कितना आसान हो गया, हमें दो फंक्शन बनाने की जगह हम एक ही फंक्शन में यूज़ कर लिए, तो हमारे ये कितना ईजी हो गया। देखिए इसको मैं एक लाइन में भी कर सकता हूँ, एक लाइन में कर लेता हूँ। देखिए एक लाइन में हमारा आ गया ये कोड, हमें एक फंक्शन बनाओ इसके अलावा एक लाइन में आ गया। सिमिलरली मैप की तरह इस मैप को मैं कमेंट आउट करके रखता हूँ एक सेकेंड। मैप की तरह और भी कई सारे फंक्शंस होते हैं, जैसे हम एक और डिस्कस करने जा रहे हैं जिसका नाम है filter. Filter तो filter क्या कहता है, filter के पहले मैं डेफिनेशन लिख लेता हूँ। तो filter क्या कहता है, it creates a new array by keeping the items that return true. मतलब ये हमें कंडीशन यूज़ करने के लिए बोलता है। जैसे मैं एक एग्जांपल से लूँ, जैसे मैंने वर्ड नंबर से ना मैं इसको नीचे ले आता हूँ ताकि आसानी हो पढ़ने में। ओके, तो मैं क्या करता हूँ, मैं सिमिलरली मैं फन filter का यूज़ करता हूँ। तो क्या करूँगा, numbers dot filter, similar same जैसे हम उसको यूज़ करते थे सेम इसको भी यूज़ करेंगे हम, filter फिर एक्स को, फिर हम क्या करेंगे, अगर जो एक्स होगा वो ग्रेटर देन टेन हुआ तो उसको कंसोल डॉट कंसोल लॉग करो। मैं इसको पहले आंसर वैल्यू में लेट आंसर में कर लेता हूँ। ओके, अब मैं क्या करता हूँ, मैं कंसोल डॉट लॉग करता हूँ आंसर को। ओके, मैं रन करता हूँ इसको, ये देखिए, तो जो एक जो टेन से ग्रेटर है, fifty six twelve thirty four seventy eight, जो टेन से ग्रेटर है उसको ये इसने प्रिंट कर दिया यहाँ पर। तो ये जो filter होता है वो कंडीशन के लिए यूज होता है। Filter से हमें पता भी चल रहा है कि वो चीज़ों को filter कर देता है, यानी कंडीशन लगा देता है। तो ये filter भी एक फंक्शन है। इसी तरह सिमिलरली एक और फंक्शन है जिसका नाम है Reduce. क्या है, Reduce. तो ये क्या कहता है, ये कहता है accumulate a value by doing something to each item in an array. तो इसका मतलब हम समझते हैं इसके एक एग्जाम्पल से। सपोज मैं हमारा वो कहाँ पे चला गया, अच्छा इसको भी हमने कमेंट आउट कर दिया, इसको हटाते हैं, इसको मैं यहाँ से नीचे ले आता हूँ ताकि समझने में आसानी हो। तो मैं क्या करता हूँ, मैं सिम मैं सिमिलरली एक फंक्शन लिखता हूँ। अगर मान लीजिए हमें इसको सम करना हो फॉर ईच में, तो हम क्या करेंगे, हम पहले एक वेरिएबल बना देंगे जिसको हम जीरो से इनिशियलाइज कर देंगे, फिर हम एक फंक्शन में एक वेरिएबल लेंगे, फिर हम जीरो से इसको प्लस करेंगे, प्लस उसका जो वैल्यू आएगी उसको हम स्टोर करेंगे, उस वैल्यू को हम इससे प्लस करेंगे, फिर उस वैल्यू को, फिर उस वैल्यू इन दोनों के सम को वैल्यू को हम स्टोर करेंगे, फिर उसको हम इससे सम करेंगे। ये करते हैं। तो सिम तो सिमिलरली Reduce भी वही काम करता है। तो करते कैसे इसको हम हम लिखेंगे नंबर्स dot reduce. Okay, तो ये जो होता है इसमें हम फंक्शन लिखते हैं यहाँ पे, एक सेकंड, मैंने यहाँ पे फंक्शन लिखा हुआ है। तो ये दो वैल्यू लेता है फंक्शन को, फंक्शन ना भी लिखें तो भी काम चल जाएगा, हटा दे रहे हैं क्योंकि हम एरो फंक्शन का यूज़ करेंगे तो फंक्शन लिखना ज़रूरी नहीं है। तो ये दो फंक्शन लेता है, दो वैल्यू लेता है। पहला मान लीजिए हम देते हैं एक्यूमुलेटर, ये आप अपने आप से डिफाइन कर देते हैं, मैं एक्यूमुलेटर लिख रहा हूँ, क्यों लिख रहा हूँ ये मैं बताता हूँ। एक्यूमुलेटर, दूसरा मैं देता हूँ करंट नंबर, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, मैं एरो फंक्शन लगाता हूँ, एक सेकंड, और मैं क्या करता हूँ एक्यूमुलेटर प्लस करंट नंबर, इसको मैं कर देता हूँ, इसको मैं आंसर नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लूँ। मैं इसको कंसोल डॉट लॉग करता हूँ और आंसर को करता हूँ। मैं रन करूँ इसको अगर, ये देखिए इन सबका सम दे दिया। तो ये क्या, ये काम कैसे करता है वो देखते हैं। सबसे पहले एक्यूमुलेटर जो है वो सबसे पहले इसके फर्स्ट वैल्यू को ये स्टोर कर लेगा, ओके। फिर उसके बाद ये नेक्स्ट सम करंट नंबर जो होगा वो दो होगा तो सम कर देगा उसको, दोबारा इसको स्टोर करेगा, इसके साथ उसको सम कर देगा, ऐसे पूरे सम कर देगा। उसको देखने से पहले ना हम एक और चीज़ देखते हैं, कंसोल डॉट लॉग हम काम कैसे करते हैं, हम एक्यूमुलेटर को भी लॉग कराते हैं साथ साथ में ही, एंड इसको मैं बीच में ये दे देता हूँ, करंट नंबर को भी कराते हैं हम। तो इसको हम इस सम के फंक्शन के ऊपर लिखते हैं ताकि ये काम भी करे। तो मैं क्या करता हूँ ना, इसको मैं उस पर रख देता हूँ पैरेंथेसिस में, ताकि पता चले कि कौन सा क्या काम कर रहा है, ठीक है। तो मैं इसको लिखता कैसे हूँ, मैं यहाँ पर इक्वल का साइन लगाता हूँ, अरे मैं यहाँ पर इक्वल का साइन लगाता हूँ और फिर प्लस सेम मैं एक्यूमुलेटर लिख देता हूँ। सिमिलरली मैं कंट्रोल टी करके इसको यहाँ पर करंट नंबर लिखता हूँ और यहाँ पर भी मैं करंट नंबर लिखता हूँ, कंट्रोल सेव करता हूँ। अब इसको मैं रन करता हूँ, अब देखिए क्या करेगा। ये देखिए, अब ये देखिए सबसे पहले एक्यूमुलेटर टू है, फिर टू को ये इसके साथ सम कर रहा है, टू प्लस ये फिफ्टी सिक्स हो गया। एक सेकंड, इसको मैं इसके नीचे रख देता हूँ।
ठीक है, सबसे पहले टू नंबर लिया, इसने इसको लिया टू को, फिर ये पहला वर्ड लिया, फिर ये करंट नंबर ये इसके आगे वाला फिफ्टी सिक्स लिया, फिर इन दोनों के सम किया, दोबारा ये ये जो वैल्यू है वो एक्यूमुलेटर में चला जाएगा। उसके बाद फिर ये करंट नंबर आ जाएगा ट्वेल्व, फिर करंट नंबर के साथ प्लस हो जाएगा। वैसे सिमिलरली प्लस होते होते लास्ट में आके ये हमारा आंसर को ये लॉक कर देगा। ओके, आई होप आपको ये समझ में आया हो। तो अब हम एक और फंक्शन को देखते हैं जो है फाइंड। तो फाइंड फंक्शन को बताने से, फाइंड फंक्शन करता क्या है, तो फाइंड फंक्शन जो जो काम ये फिल्टर करता था सेम वही करता है, क्योंकि हमें पता चलना है कि ये एक्स को कौन सा टेन, मतलब जो नंबर टेन से बड़ा है वही दो। बट जो फिल्टर है, जो सॉरी जो फाइंड है फंक्शन है, अगर यहाँ पर फिल डॉट फिल्टर की जगह मैं डॉट फाइंड कर देता तो क्या करता, वो जो पहला वर्ड, जो पहला ही लेट वर्ड जो है, जो डिजिट है, जो पहले डिजिट अगर टेन से बड़ा होता है उसको प्रिंट कर देता, वो आगे बढ़ता ही नहीं। तो फाइंड का ये काम होता है। ओके, सिमिलरली फाइंड इंडेक्स होता है जो फाइंड की तरह ही काम करता है, तो वो इस इंडेक्स को ये वो कर देता, रिटर्न कर देता है जिस इंडेक्स पे ये, जैसे जीरो वन, वन इंडेक्स पे तो वन को रिटर्न करता है ये। तो इतना ही फंक्शन था। तो इन सब फंक्शन को आपको याद करने की ज़रूरत नहीं है, ये जैसे जैसे आप काम करते जाओगे आपको याद आया कि अच्छा हाँ मुझे ये करना है, हाँ तो इसके लिए एक फंक्शन बना हुआ था तो उसको मैं देख लेता हूँ। तो आप जाके सीधे गूगल कर लो कि इसके लिए क्या चाहिए होगा और आप उसको यूज़ कर लो। तो ये इस तरह का ये काम करता है। तो इस वीडियो में मैं तो इस वीडियो बनाने का मोटो यही था कि आपको कुछ फंक्शन के बारे में पता हो, आपको याद कुछ भी नहीं करना, बट बट आपको पसंद पता होना चाहिए कि ये करता क्या हो, कि ये सब फंक्शन एग्जिस्ट करते हैं। सो आई होप आपको समझ में आया हो। Thank you.